बांगलादेश की बीच बांगलादेश की टीम को तगड़ा जटका लगा है। बाहर हो गया है। मौझदा वर्लकप में बांगलादेश का सिर्फ एकी मैच बचा हुआ है। जो से उस्टेलिया के खिलाब 11 नॉमबर को पूने में खिलना है। साकिप के बाहर होने से टीम को तगड़ा जटका लगा है। बांगलादेश टीम के फिजियो बाईजेदूल इसलाम खान ने चोट के बारे में अधिक जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि साकिप को अपनी पारी की सुरुवात में लेप्ट इंडेक्स फिंगर में चोट लगी थी। लेकिन उन्होंने टैप और पैन किलर लेकर बल्लेबाजी करना जारी रखा। एक्सरे में फ्रेक्चर की पुष्टी हुई है। उनके तीन सी चार हफते में ठीक होने का अनुमान जताय गया है। वहीं आज बांगलादेश के लिए रवाना हो जाएंगे। स्री लंका की खिलाब मैच में साकी फलसनिक, 65 गेंदों में 12 चौकों और 2 चौकों की मदर से 82 रन की मैच विजई पारी खेली है।